और आज का जो सेक्टर है वो एफएमसीजी है। देखिए, उम्मीदें बहुत ज्यादा हैं क्योंकि सरकार जो है फूड प्रोसेसिंग पे भी एक प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव इंसेंटिव स्कीम ला सकती है, जिसके कारण हमको काफी अच्छा वहाँ रोजगार आता हुआ दिखेगा और एफएमसीजी कंपनियों के लिए एक अच्छा रिफॉर्म रहेगा। फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री और एग्री रिफॉर्म जो है एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं कि इस बजट सत्र में हमको ज्यादा वहाँ गवर्नमेंट का फोकस दिखेगा। रूरल क्षेत्रों में यानी ग्रामीण क्षेत्रों में हमको काफी सारा सरकार का फोकस और एलोकेशन दिखेगा जो एफएमसीजी कंपनियों के लिए फायदेमंद होगा। इसके अलावा अगर आप बात करें तो जो इन्वेस्टमेंट है लॉजिस्टिक्स में, कोल्ड चेन प्रोसेसिंग में और वेयर हाउसिंग में, क्योंकि इसकी सख्त जरूरत है आज इंडस्ट्री को, तो वहाँ सरकार जो है काफी सारे अनाउंसमेंट्स कर सकती है, ये मार्केट की उम्मीद है, जिसके कारण एफएमसीजी कंपनीज जैसे कि ब्रिटानिया, नेस्ले, एचयूएल, इन सभी को फायदा होगा। डाबर और इमामी और आईटीसी जैसे शेयर्स जहाँ हमने ग्रामीण फोकस देखा है, रूरल फोकस देखा है, वो शेयर भी फोकस में रहेंगे। और सबसे बड़ा सेक्टर जो मेरे हिसाब से है वो आपको ध्यान देना होगा सिगरेट पे, क्योंकि बातें ये हैं क्योंकि सरकार का रेवेन्यू शॉर्टफॉल है इस बजट में, अनुमान ये है कि 10 से 15 परसेंट तक एक्साइज ड्यूटी सिगरेट पे सरकार बढ़ा सकती है। और जाहिर सी बात है कि गॉडफ्रे फिलिप, आईटीसी, वीएसटी जैसे शेयर्स फोकस में रहेंगे, क्योंकि हर बजट में ये उम्मीद रहती है और ये एक्सपेक्टेशन रहता है कि सरकार अपने रेवेन्यू को बढ़ाने के लिए शायद यहाँ ड्यूटीज ले आए। इसके अलावा अगर आप बात करें कि सेस लाने की बात है टोबैको प्रोडक्ट्स पे, तो वो भी एक नेगेटिव हो सकता है पूरे के पूरे सिगरेट पैक को, जिसमें मैंने पहले जैसे कहा आईटीसी, गॉडफ्रे फिलिप और वीएसटी इंडस्ट्री शामिल है।